दशमो ध्याय शुम्भवद ध्यानम में मस्तक पर अर्धचंद्रधारन करने वाली शिवशक्ति स्वरूपा भगवती कामेश्वरी का हृदय में चिंतन करता हु। वे तपाये हुए सुवर्न के समान सुन्दर है, सूर्य, चंद्रमा और अग्नी ये तीन उनके नेत्र है, तथा वे अपने मनोहर हाथों में धनुश बान, अंकुष, पाश और शूल धारन किये हुए है। रुशी कहते है, राजन, अपने प्रानों के समान प्यारे भाई, निशुम्भ को मारा गया देख, तथा सारी सेना का समहार होता जान, शुम्भ ने कुपित होकर कहा, दुष्ट दुर्गे, तु बल के अभिमान में आकर जूट मूट का घमन न दिखा, तु बड़ी मानिनी बनी हुई है, किन्तु दूसरी स्रियों के बल का सहारा लेकर लड़ती है। देवी बोली, ओ दुष्ट, मैं अकेली ही हूँ, इस संसार में मेरे सिवा दूसरी कोन है, देख, ये मेरी ही विभूतिया है, अथा मुझ में ही प्रवेश कर रही है। तदन अंतर, ब्रम्हानी आदी समस्त देविया, अंबिका देवी के शरिर में लीन हो गई। उस समय केवल अंबिका देवी ही रह गई। देवी बोली, मैं अपनी अईश्वर्य शक्ती से अनेक रूपों में यहां उपस्तित हुई थी। उन सब रूपों को मैंने समेट ल अब अकेली ही युद्ध में खड़ी हुँ, तुम भी स्थिर हो जाओ। रुशी कहते हैं, तदन अंतर देवी और शुम्भ दोनों में सब देवताओं तथा दानवों के देखते देखते भयंकर युद्ध चिड़ गया। बानों की वर्षा तथा तीखे शस्त्रों एवं दारुन अस्त्रों के प्रहार के कारण उन दोनों का युद्ध सब लोगों के लिए बड़ा भयानक प्रतीत हुआ। उस समय अंबिका देवी ने जो सैकडो दिव्य अस्त्र छोडे उने दैत्यराज शुम्भ ने उनके निवारक अस्त्रों द्वारा काट डाला। इसे प् रमेश्वरी ने भयंकर हुंकार शब्द के उच्छारन आदी द्वारा खिलवाड में ही नश्ट कर डाला। तब उस असुर ने सैकडो बानों से देवी को आच्छादित कर दिया। ये देख क्रोध में भरी हुई उन देवी ने भी बान मार कर उसका धनुष काट डाला। धनुष कट जाने पर फिर दैत्यराजनी शक्ती हाथ में ली किन्तु देवी ने चक्र से उसके हाथ की शक्ती को भी काट गिराया। तत पश्चाद दैत्यों के स्वामी शुम्भनी सो चांद वाली चमकती हुई धाल और तलवार हाथ में लेकर उस समय देवी पर धावा कि उसके आते ही चंडिकानी अपने धनुष से छोड़े हुए तीखे बानो द्वारा उसकी सूर्य किर्णों के समान उजवल ढाल और तलवार को तुरंत काट दिया। फिर उस दैत्य के घोडे और सारत ही मारे गये। धनुष तो पहले ही कट चुका था। अब उसने अंबिक को मारने के लिए उद्धत होकर भयंकर मुद्गर हाथ में लिया। उसे आते देख देवी ने अपने तीक्षन बानों से उसका मुद्गर भी काट डाला। तिस पर भी वो असुर मुक्का तानकर बड़े वेक से देवी की ओर जप्टा। उस दैत्यराज ने देवी की चात में एक चाटा जड़ दिया। देवी का थपड़ खाकर दैत्यराज शुम्भ प्रुत्वी पर गिर पड़ा। किन्तु पुन सहसा पूर्ववत उठकर खड़ा हो गया। फिर वो उचला और देवी को उपर ले जाकर आकाश में खड़ा हो गया। तब चंडी का आकाश में भी बिना किसी आधार के ही शुम्भ के साथ युद्ध करने लगी। उस समय दैत्य और चंडी का आकाश में एक दूसरे से लड़ने लगे। उनका वो युद्ध पहले सिद्ध और मुनियों को विस्मय में डालने वाला हुआ। फिर अंबिकानी शुम्भ के साथ बहुत द मा दैत्य पुन चंडी का का वद करने के लिए उनकी ओर बड़े वेग से दोडा। तप समस्त दैत्यों के राजा शुम्भ को अपनी ओर आते देख देवी ने त्रिशुल से उसकी छाती छेद कर उसे प्रुत्वी पर गिरा दिया। देवी के शुल की धार से घायल होने प उसके प्रान पकेरु उड़ गये और वो समुद्रों, द्वीपों तथा परवतों सहित समुची प्रुत्वी को कमपाता हुआ भूमी पर गिर पड़ा। तदन अंतर उस दुरात्मा के मारे जाने पर संपूर्ण जगत प्रसन्न एवं पूर्ण स्वस्त हो गया तथा आका स्वच दिखाई देने लगा। पहले जो उत्पात सूचक मीग और उलकापात होते थे वे सब शान्त हो गये तथा उस दैत्य के मारे जाने पर नदिया भी ठीक मार्ग से बहने लगी। उस समय शुम्भ की मृत्यू के बाद संपूर्ण देवताउं का हरदय हर्ष से भर ग और गंधर्व गन मधुर गीत गाने लगे। दूसरे गंधर्व बाजे बजाने लगे और अपसराये नाचने लगी। पवित्र वायु बहने लगी। सूर्य के प्रभा उत्तम हो गई। अग्निशाला की बुझी हुई आग अपने आप प्रज्वलित हो उठी तथा अंतर की कथा के अंतरगत देवी महात्म्यमी शुम्भवद नामक दस्वा अध्याय पूरा हुआ।